तो फाइनली गाईज एक्सिस बैंक का रूपे क्रेडिट कार्ड यूपी आई वाला क्रेडिट कार्ड मुझे मिल चुका है जैसा कि देख पारें मैंने यहाँ पे अपलाई किया अज इस वीडियो में देखने वाले हैं कि एक्सिस बैंक का अगर आपके पास एकॉंट है तो आप एक्सिस बैंक का रूपे क्रेडिट कार्ड यानि यूपी आई वाला क्रेडिट कार्ड कैसे अपलाई कर सकते हैं तो सबसे पहले एक्सिस मोबाईल में लॉग इन हो जाएंगे लॉग इन होने के बाद प्रोफाइल में जाएंगे अपलाई नौ का आप्सिन मिल जाएगा उस पर क्लिक करेंगे अपलाई नौ वाले आप्सिन में देखेंगे बहुत सरा आप्सिन आपको देखने के लिए म यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह का इंटर। demonstrated आपकोो देखने के लिए मिल जाएगा। लगिए यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा इंडियान ऊयल एक्सिस बैंक की ड dragons इनेबल टी वात कि पहले किया हुआ। मतलब ये card to card basis पे है मतलब मेरे पास फिलिप card access bank का credit card है उसके basis पे ये pre approved दिया जा रहा है और जो limit है वो distribute हो जाएगा अब आपको भी यहाँ पर इसी तरह का option दिख रहा है तो apply कैसे करना ये simple तरीका देखिए यहाँ पर मताते हैं get now का option मिल जाता है उस पर click करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले address select करने का option आएगा एक बात याद रखेंगे जो पहले credit card आपका address पे आया था उसी address यहाँ पर show होगा वही address को select भी करना है ठीक है उसके बाद नीचे देखिए address no yes का है तो yes पर ही रहने देंगे उसके बाद confirm address का option मिल जाता है उस पर click करेंगे अब यहाँ पर application review करने के लिए बोल रहा है कि इस card के बारे में आप देख ले सब कुछ दिखेंगे यहाँ पर zoom करके हम दिखाते हैं आपको कि रूपे का credit card है और enable UPI पहले से दिखा रहा है ठीक है तो यह चीज हो गया limit to meet सब दिखा रहा है यहाँ पर address नीचे आ जाएगा आपका पूरा account details आ जाएगा email ID वगएरा उसके बाद यहाँ पर confirm का option मिल जाता है उस पर click करेंगे एक term and condition रहेगा इसको आप चाहे तो पढ़ सकते हैं नीचे जाएगे I agree का option मिल जाता है एगरी वाले option पर click करेंगे loading लेगा आपको इंतजार करना है उसके बाद देख सकते हैं congratulations आपको एक reference number मिल जाएगा और बोल रहा है कि हम जो है card को deliver करेंगे shortly ऐसा बोल रहा है जो आपने deliver address दिया यहाँ पर उसके उसी address पर यह card जो है अभी मैंने इनको unbox करना है मतलब कि यहाँ पर unbox करके setup करना है तो देख सकते हैं यह तुरत मुझे मिल गया